जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का success World MCQ चैनल पर। तो चलिए आज के इस वीडियो में आपके लिए टॉप 50 ट्रेंडिंग जीके को लेकर आए हैं। ये 50 प्रश्न आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो चलिए आज के इस वीडियो में देखते हैं कौन से वे 50 ट्रेंडिंग जीके हैं। तो आज के सेशन का सबसे पहला प्रश्न और इंपॉर्टेंट है, पहली बार वार्षिक योजना किस वर्ष लागू की गई थी? 1966 में, 1971 में, 1984 में या डी 1990 में? और आपको आंसर करने के लिए मैक्सिमम फाइव सेकंड का टाइम दिया जाता है। अगर आपको इनमें से पहले से किसी भी प्रश्न का आंसर आता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में देते जाइएगा। तो पहली बार वार्षिक योजना किस वर्ष लागू की गई थी? तो उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखना है। नेक्स्ट है, प्रथम अफगान युद्ध कब हुआ था? सोच समझ का आंसर करना है। प्रथम अफगान युद्ध कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर अगर आपने अठारह सौ उनचालीस को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब देगा, अठारह सौ उनचालीस में प्रथम अफगान युद्ध हुआ था। नेक्स्ट है, पटना किस नदी के किनारे स्थित है? जमुना, गंगा, नर्मदा या सतलज? तो याद रखना है पटना जो है ये गंगा नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। प्रत्येक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में आंसर करते जाना है। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग भारत के आठ प्रमुख उद्योगों में शामिल नहीं है? मोस्ट इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग जीके है। चलिए आंसर करेंगे, सोच समझ का आंसर करना है। और फ्रेंड्स सेशन के एंड में अपना अपना स्कोर जरूर देना है कि आपने 50 प्रश्न में से कितने प्रश्न का सही सही जवाब दिए हैं। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो इसका राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन ए को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, कपास हो जाएगा। ए बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भारत में पंचायती राज व्यवस्था को खाली स्थान संशोधन के साथ पेश किया गया था। फटाफट से आंसर करेंगे, कौन से संशोधन के साथ पेश किया गया था? भारत से पहली बार लागू किया गया था 24 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को, याद रखना है। सबसे पहली बार लागू किया गया था 24 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को, याद रखना इंपॉर्टेंट है, इसलिए 24 मार्च को पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, सेसा ऑर्किड अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? चलिए आंसर करेंगे। और फ्रेंड्स अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई तुरंत दिया जाएगा। तो सेसा ऑर्किड अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में राज्य में स्थित है। ऑप्शन इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस शासक ने मुगलों से लड़ाई नहीं की? चलिए आंसर करेंगे। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेंगे ताकि आने वाले समय में इस तरह के वीडियो आपको मिलते रहे। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, राणा कुंभा। सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, अर्जुन पुरस्कार किस लिए दिया जाता है? चलिए आंसर करेंगे।
फटाफट से आंसर करेंगे। अर्जुन पुरस्कार किसके लिए दिया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए। बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, भारतीय सिनेमा का जनक किसे माना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है वीवीआई प्रश्न आपके एग्जाम के लिए। चलिए आंसर करेंगे। भारतीय सिनेमा का जनक किसे माना जाता है? तो याद रखना है भारतीय सिनेमा का जनक दादा साहेब फाल्के को माना जाता है। बी बिल्कुल इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन है? चलिए आंसर करेंगे। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, विश्व की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन है? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? वेलेंटीना टेरेस्कोवा। याद रखना है वेलेंटीना टेरेस्कोवा ये विश्व की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री थी। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? चलिए आंसर करेंगे। आपको बताना है कौन सा रोग है जो बैक्टीरिया से होता है। तो इसका सही जवाब ऑप्शन चला देगा डी के साथ क्षय रोग। क्षय रोग जो है यह बैक्टीरिया से होता है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। नेक्स्ट है, सूर्य मंदिर उड़ीसा में किस स्थान पर स्थित है? सोच समझ का आंसर करना है। सूर्य मंदिर जो है उड़ीसा राज्य में, लेकिन यह किस स्थान पर स्थित है? तो याद रखना ये जो है कोणार्क में, याद रखना है। सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा कोणार्क में। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन ब्रुनोई देश की राजधानी है? आपको आंसर करना है ब्रुनोई देश की राजधानी कौन सी है। चलिए तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल बी के साथ चला जाएगा, बंदर सेरी बेगावन, ये ब्रुनोई देश की राजधानी है, याद रखना है। और ये जो ऑप्शन सी में है बिश्केक, ये किर्गिस्तान की राजधानी है, याद रखना है। नेक्स्ट है, एफ एस एस ए आई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे। सोच समझ का आंसर करना है। एफ एस एस ए आई का मुख्यालय कहाँ स्थित है और इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो food safety standard authority of India होता है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में, ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले भारत के पहले गैर नागरिक कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे देखिए गैर नागरिक पूछा जा रहा है। भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले कौन थे? तो याद रखना इसका सही जवाब ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा खान अब्दुल गफ्फर खान। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा और इन्हें फ्रंटियर गांधी भी कहा जाता है, याद रखना है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा किला प्राचीन सिल्क रोड से संबंधित है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे। और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है सभी लोग दिल से एक बार सेशन को भी लाइक करेंगे। तो याद रखना इसका राइट आंसर ऑप्शन चला जाएगा बी के साथ जैसलमेर किला, बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, विश्व पोलियो दिवस दुनिया भर में किस दिन मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे। चलिए, विश्व पोलियो दिवस दुनिया भर में किस दिन मनाया जाता है? इसका सही जवाब ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा 24 अक्टूबर को। याद रखना ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान की नदी का नाम क्या है? देखिए यहाँ पे नदी नहीं होगा, वस्त्र नगरी हो गया, टाइपिंग एरर है। चलिए आंसर करेंगे, राजस्थान की वस्त्र नगरी का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
तो याद रखना इसका सही जवाब ऑप्शन चला जाएगा डी के साथ भीलवाड़ा। राजस्थान की वस्त्र नगरी का नाम भीलवाड़ा है। डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला बिहार में निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किया जाता है? आपको यह भी याद रखना है कि एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला बिहार में आयोजित होता है और यह किस स्थान पर आयोजित होता है? तो याद रखना है सोनपुर। सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सोनपुर। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, इटली की राजधानी क्या है? आंसर करेंगे, इटली की राजधानी आपको बताना है ताशकंद, रोम, वेलिंगटन या ओस्लो। तो याद रखना इटली की राजधानी रोम है। बीस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और ताशकंद जो है ये किसकी राजधानी है? तो याद रखना है ताशकंद जो है ये उज्बेकिस्तान की राजधानी है और ओस्लो जो है ये नॉर्वे की राजधानी है और वेलिंगटन जो है ये किसकी राजधानी है? तो याद रखना है वेलिंगटन जो है ये न्यूजीलैंड की राजधानी है। सभी पॉइंट्स को याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, सुवा किस देश की राजधानी है? चलिए आंसर करेंगे, सुवा जो है ये किस देश की राजधानी है? फिनलैंड, इथियोपिया, जमैका या फिजी? तो इसका सही जवाब अगर आपने ऑप्शन डी को दिया तो बिल्कुल सही जवाब जाएगा फिजी हो जाएगा। सुवा किस देश की राजधानी है? तो फिजी। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? पूछा गया प्रश्न काफी बार पूछा गया एग्जाम में। आंसर करेंगे, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो याद रखना अरावली पर्वत श्रृंखला यह भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। बीस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में शामिल नहीं है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीवीआई प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। चलिए आंसर करेंगे, इन चार ऑप्शन में से बताना है कि कौन यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल नहीं है। तो इसका सही जवाब ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, गेटवे ऑफ इंडिया। याद रखना है गेटवे ऑफ इंडिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन है? आंसर करेंगे, चलिए भारत रत्न, पद्म भूषण, पद्म विभूषण आपको बताना है भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है। तो इसका सही जवाब सी के साथ चला जाएगा, पद्म विभूषण। ये भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी जापान की मुद्रा है? आंसर करेंगे, सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न और सिलेक्टेड लिए गए हैं। निम्नलिखित में से कौन सी जापान की मुद्रा है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल एक साथ चलेगा, येन जो है ये जापान की मुद्रा है, रूबल जो है ये रसिया की है और युआन और रेनमिनबी जो है ये चीन की मुद्रा है। याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, दिन और रात की समान अवधि वाले एक दिन को संदर्भित करता है। क्या करता है? अयनांत, विषुव, अपसौर या उपसौर। क्या बोलते हैं? आंसर करेंगे, जब दिन और रात की अवधि समान होती है तो उसको क्या बोलते हैं? विषुव। याद रखना है, बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा विषुव। चलिए शिक्षक आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, नक्की झील कहाँ स्थित है? आंसर करेंगे, नक्की झील कहाँ अवस्थित है? तो इसका सही जवाब है माउंट आबू। याद रखना है माउंट आबू, डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, नक्की झील स्थित है माउंट आबू में। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, कीर्ति स्तंभ कहाँ स्थित है? आंसर करेंगे फटाफट से, सारे प्रश्न पूछे गए हैं प्रीवियस एग्जाम में। कीर्ति स्तंभ कहाँ स्थित है? तो इसका सही जवाब क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा, चित्तौड़गढ़ में कीर्ति स्तंभ स्थित है। बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, तिलियार झील जो है यह हरियाणा के किस जिले के पास स्थित है? फटाफट से आंसर करेंगे, तिलियार झील जो है हरियाणा के किस जिले के पास स्थित है? तो याद रखना इसका सही जवाब ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। क्या जाएगा? रोहतक जिला। बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसके साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ से दो से तीन प्रश्न बनते हैं, चलिए उनको हम आपको एक्सप्लेन कर देते हैं। तो याद रखना है सबसे पहले इसका आंसर क्या होगा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, नर्मदा नदी अरब सागर में गिरती है। ये अमरकंटक से निकलकर अरब सागर में गिरती है, याद रखना है। और गोदावरी जो है इसका उद्गम स्थल कहाँ है? तो याद रखना है इसका राइट आंसर हो जाएगा कहाँ? नासिक से निकलती है और कहाँ गिरती है? तो बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कृष्णा नदी कहाँ से निकलती है? तो महाबलेश्वर से निकलती है, बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कावेरी कहाँ से निकलती है? तो ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गिरती है। यानी कि तीनों की नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती है, बल्कि ऑप्शन डी में नर्मदा जो है ये अरब सागर में गिरती है। कहाँ से निकलकर? तो अमरकंटक से निकलकर। सभी पॉइंट्स को याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा दर्रा सिक्किम को चीन से जोड़ता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे। और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट से सेशन को भी लाइक करेंगे। तो निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा सिक्किम को चीन से जोड़ता है? तो नाथुला दर्रा जो है ये सिक्किम को चीन से जोड़ता है। सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत में प्राकृतिक ऑक्सबो झील का उदाहरण है? आंसर करेंगे, प्राकृतिक ऑक्सबो झील का उदाहरण निम्न में से कौन सा झील है? तो याद रखना इसका सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है, बिन तलाल झील। याद रखना है ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, बिन तलाल झील। यहाँ पे क्या है? बिन तलाल झील लिखा गया है, लेकिन बिनथला झील होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का बांध नहीं है। आपको बताना है इन चार ऑप्शन में से कौन बिहार का बांध नहीं है। तो इसका सही जवाब है व्यास बांध जो है ये बिहार का बांध नहीं है, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, प्रत्येक वर्ष किस दिन विश्व धूम्रपान दिवस मनाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट और रिपीटेड प्रश्न है, प्रत्येक वर्ष किस दिन विश्व धूम्रपान दिवस मनाया जाता है? तो इकतीस मई को, याद रखना है। डी बिल्कुल सही जवाब रहेगा, इकतीस मई को। नेक्स्ट है, भारत की निम्नलिखित में से कौन सी झील लैगून नहीं है? फटाफट से आंसर करेंगे। आपको बताना है कि कौन सी झील है इन चार ऑप्शन में से जो लैगून नहीं है। तो याद रखना है सी बिल्कुल सही जवाब रहेगा, लोकटक झील ये लैगून झील नहीं है, ये एक तैरता हुआ झील है जो कि मणिपुर में, याद रखना है। नेक्स्ट है, यमुना नदी निम्नलिखित में से किस राज्य से नहीं गुजरती है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे। यमुना नदी निम्नलिखित में से किस राज्य से नहीं गुजरती है? इसका सही जवाब है गुजरात से। सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, गैनीमीड निम्नलिखित में से कौन से ग्रह की सबसे बड़ी सैटेलाइट है? आंसर करेंगे, गैनीमीड जो है ये निम्नलिखित में से किस ग्रह के सबसे बड़ी सैटेलाइट है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन चला जाएगा ए के साथ बृहस्पति, याद रखना है। और बृहस्पति जो है ये सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, याद रखना है। मंगल को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे।
भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन चला जाएगा डी के साथ राष्ट्रीय राजमार्ग चौवालीस, याद रखना है, ये भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ग्रह को शीतकालीन ग्रह के रूप में भी जाना जाता है? चलिए आंसर करेंगे, किस ग्रह को शीतकालीन ग्रह के रूप में भी जाना जाता है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन चला देगा ए के साथ बृहस्पति ग्रह को, याद रखना है, ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और शुक्र याद रखना है, ये शुक्र जो है ये सबसे गर्म ग्रह है और पृथ्वी के सबसे नज़दीक भी शुक्र ग्रह ही है। और सूर्य के सबसे नज़दीक कौन सा ग्रह है? तो बुध ग्रह है, याद रखना है। नेक्स्ट है, टाइफाइड रोग किस अंग को प्रभावित करता है? चलिए आंसर करेंगे, टाइफाइड रोग किस अंग को प्रभावित करता है? तो याद रखना टाइफाइड अंग आंत को प्रभावित करता है, जिसका नाम यकृत भी है और तिल्ली भी, याद रखना है। डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ऊपर के सभी, यानी कि अगर यकृत को करेगा तो सभी डैमेज होगा, याद रखना है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, टिपेश्वर वन्यजीव अभ्यारण्य महाराष्ट्र के किस जिले में स्थित है? चलिए आंसर करेंगे, टिपेश्वर वन्यजीव अभ्यारण्य महाराष्ट्र के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यवतमाल, याद रखना है, सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, यवतमाल जिले में। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पानी की झील फतेह सागर और पिछोला झील को जोड़ती है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे, फटाफट से आंसर करते जाएंगे। चलिए, तो इसका सही जवाब ऑप्शन चला देगा ए के साथ स्वरूप सागर, याद रखना है, ये इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, लोसार उत्सव निम्न में से किस धर्म द्वारा मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे, लोसार उत्सव जो है ये निम्नलिखित में से किस धर्म द्वारा मनाया जाता है? तो याद रखना है बौद्ध धर्म, याद रखना है, बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, बौद्ध धर्म के द्वारा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री थी? इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे, निम्नलिखित में से कौन भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री थी? तो याद रखना है इसका सही जवाब ऑप्शन चला देगा सी के साथ सुचेता कृपलानी, याद रखना है सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सुचेता कृपलानी। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस शहर को त्योहारों का शहर के रूप में भी जाना जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, आंसर करेंगे, निम्नलिखित में से किस शहर को त्योहारों का शहर के रूप में जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल मदुरई को, सी बिल्कुल राइट आंसर है मदुरई को। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, राजा नरसिंह देव ने रथ के आकार में सूर्य देवता को समर्पित कौन सा मंदिर बनवाया था? चलिए आंसर करेंगे, राजा नरसिंह देव ने रथ के आकार में सूर्य देव को समर्पित कौन सा मंदिर बनवाया था? तो इसका सही जवाब ऑप्शन चला जाएगा सी के साथ कोणार्क सूर्य मंदिर, सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ सड़सठ अशोक चक्र वर्ग थ्री को क्या नाम दिया गया था? चलिए आंसर करेंगे, उन्नीस सौ सड़सठ के अशोक चक्र वर्ग थ्री को क्या नाम दिया गया था? तो याद रखना है इसका राइट आंसर ऑप्शन चला जाएगा एक साथ सौर्य चक्र, याद रखना है, ये बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, फरक्का बैराज इनमें से किस नदी पर है? चलिए आंसर करेंगे, फरक्का बैराज इनमें से किस नदी पर है?
इसका सही जवाब है गंगा नदी पर। ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भारत में यूराल प्रकार के पर्वत किस प्रकार के पर्वत है? यहाँ पे यूराल होगा। भारत में यूराल पर्वत के प्रकार किस प्रकार के पर्वत है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, प्राचीन वलित पर्वत जो है यूराल प्रकार के पर्वत है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आज के सेशन का आखिरी प्रश्न है, भूपर्पटी की मोटाई लगभग कितनी होती है? सोच समझ का आंसर करना है। भूपर्पटी की मोटाई लगभग कितनी होती है? सही जवाब है लगभग 30 किलोमीटर, याद रखना है 30 से 35 किलोमीटर होती है। बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो आज के सेशन में ये 50 इंपॉर्टेंट प्रश्न थे। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।